काफ़ी टाइम पहले मेरे पास बीन बैक था जो की खराब हो गया था तो उसकी जो बीन सी वो मैंने स्टोर करकर रख दी थी ताकि मैं उसका आगे यूज कर सकूँ तो आज मैं उसी बीन से जो हम घर पर कुशन बना सकते हैं तो वो बना कर मैं आप लोगों को दिखा रही हू इसके लिए मैंने एक पतला सा फैब्रिक लिया है जो की प्लेन वाइट कलर का है देन मैंने एक और फैब्रिक लिया है उस जिससे मैं कुशन का कवर बनाऊंगी जो ये वाइट फैब्रिक है इससे मैं कुशन रेडी करूंगी और ये दूसरे वाले फैब्रिक से मैं कुशन का कवर बनाऊंगे आप जिस भी साइज का कुशन बनाना चाह रहे हैं आप उस साइज का कुशन ले ले आप उस चाहे तो कुशन का कोई कवर हो तो और रखकर भी आप साइज मेज़ कर सकते हैं तो यहां पर मैं इस साइज का कुशन बनाने जा रही हूं तो मैंने इस कुशन को मैंने फैबरी के ओपर रखा है और मैं इसको सेम साइज में कट कर लूँगे दोस्तों इसको कट करने के बाद हमें क्या करना है हमें इसको तीन करने चारो साइट से स्टीच तो कर देना है लेकिन हमें इसको साइड का हमें इसको फाइफ इनचे कर रखाना है क्योंकि हम यहां से इसमें बीन्स डालेंगे हम काफी पार जो फाइबर होता है वो उससे भी कुशन बनाते है तो उसमें भी हमें ऐसे ही थोड़ा सा पार्ट छोड़ना होता है तो ऐसे मैंने कुछ शेप बना ली है मैंने सर्कल शेप में ले लिया है स्कुएर पीस भी कट कर लिया है और इसको ऐसे ही मैंने सारी तरफ से सील कर थोड़ा सा 3 और 4 इंचिस के करीब मैंने स्पेस छोड़ दिया है और यहीं से मैं इस कुशन को सीधा कर लूँगी और सीधा करने के बाद जितने भी मैंने पीसेज कट किये है जो जिस भी शेप में किया है उसको मैं सीधा करकर रख लूँगी तो यह है वो बीन्स जो मैंने काफे टाइम से रखी हुई थी मैंने सोचा कुछ इसका यूज होई जाएगा तो इन बीन्स का यह जो कुशन होते हैं यह काफी अच्छे भी होते हैं अब हम यह बीन्स डालेंगे कैसे वह मैं आप लोगों को बता देती हूं क्योंकि बीन्स डालने में बहुत सारी प्रोब्लम्स फेस करनी पड़ती है फ्लोर पर भी काफे बीन्स गिर जाते तो इसके लिए मैंने एक सारी की पोलोथीन ली है आप कोई भी इस टाइप की पोलोथीन यूज़ कर सकते हो और उसको मैंने एक बरतन की हैप से मैंने बीन्स को इस पोलोथीन के अद़र डाल लिया है जैसे कि beans था तो मेरी बेटी भी beans को देखने के लिए बार बार आ रहा थी तो अब friends हमी क्या करना है सबसे पहले जो हमने beans डाल लिया है then हमी क्या करना है इसको उपर से हमें अच्छी तरीके से लोक कर देना है कि यह जो beans है यह भार की तरफ ना निकले लेकिन आप अगर हाथ से डालते तो आपका की जैदा बींस गिरती इस वेसे अगर आप डालेंगे तो बहुत कम ही बींस आपकी जो फ्लोर पर गिरेंगे और आप इसली इसको पिलो के अंदर इंसर्ट कर पाएंगे तो इसके बाद वामें क्या करना है जो यह कौन शी शेप ह इसको कट करने के बाद जो कुशन का पाड था जो हमने ओपन रखा हुआ था बस इस पाड को हमें उस जो पन पाड हमने रखा था उसके अंदर लगाना है और बींस को धीरे-धीरे हमें इसमें फिल करते हुए जाना है तो बस मैं एसली ऐसे ही इसको थोड़ा प्रेस करती से जाए जाऊंगी जिसे बींस जो ये पिलो मैं बना रही हो उसके अंदर धीरे-धीरे चली जाएगी तो यह मैंने ऐसे करते हुए सारी बींस इसके अंदर डाल दी है इस वैसे जो बीनस को डालने में नमें कोई परेशानी अन्य फ्म करनी परती बहत अरवने बींस beispielsweise जाती है तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स किते हैं और जो वो पार्ट ओपन था उसको हमें फिर साइड से सुई की हेल्प से सिल देना है मशीन से भी सिल सकते हो अगर पोसीबल हो तो यह एक उंदर सा पीलो बनकर तयार हो गया है एक सरकल शेप का जो मैंने शेप बनाई थी मैंने बीन्स डाल दी है तो यह आप देख सकते हो कितनी जल्दी और अराम से कुशन रेडी हो गया है अब हमें इसका कवर बनाना है कवर की वीडियो में काफी बार आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं तो मैं डेटेल में आप लोगों को नहीं बता रही हूं बस मैंने यह जो साइज का कुशन बनाया है वो मैंने फैब्रिक के उपर रखा है और फैब्रिक को मैंने कट कर लिया है अब इसको कट करने के बाद बस हमें सिंपली क्या करना है हमें साइज मेजर कर लेने के बाद बस हमें इसको साइड से स्टिच कर देना है तो यह मैं साइड से स् कर लोंगे और इसको सीधा करने के बाद जो हमने पिलो बनाया है कुशन बनाया है वो हम इसके अंदर डाल देंगे कवर के अंदर तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स जो बीन्स हमारे पास रखी ती जिसका यूज नहीं कर रहे थे तो उससे आप इस टाइप के अपनी अकोडि कर लीजी